दूसरा जो पल है कि ये जो फ्रूट और रजल्ट या कर्मफल ये जो च्छाओ या जो ब्रिस आपको दिखाई दे रहा है ये जो रोशनी आपको दिख रहा है ये आता कहां से है लहरे तो आपको दिखाई दे रही है बादल तो आपको दिखाई दे रहा है लिसकिन उसका व क्या है वो क्या है कि कहां से संचालित होता है वो किदर है अगर उनका दर्सन होता तो कैसा रहेगा अरे देवताओं के दर्सन तो बढ़िया है लेकिन देवताओं को कौन चला रहा है अगर उनका हो जाए तो बात ही क्या है तो वक्त उनको देखने, सुनने और समझने और पी जाने का है वह भी प्रोफेशन से एक टीचर और टीचर और सिच्छक इस दुनिया का सबसे सम्माननी सब्द और पद है जोरदर तालिय होनी चाहिए और सिच्छक सिर्फ वही नहीं जो प्रोफेशनल है जो भी कुछ जिससे सीख रहे हैं या सिखा रहा हो सभी सिच्छक है और यह बिजनेस तो सिच्छक सिच्छकों को सिखाते हैं आप भी किसी को ट्रेलिंग करते हैं तो आप उसके लिए सिच्छक हैं आप कहीं से सीख रहे हैं तो कोई आपका सिच्छक है सिच्छक सिच्छकों को सिखाते हैं यह यह बिजनेस है सिखो और सिखाओ, सिच्छक बनो और किसी किसी से बनो तो अब हम जिनको सुनने वाले हैं जिनकी academic education, graduate, post graduate, दो दो बार post graduate बहुत सारा management की degree जिनके पास जो बड़े से officer की पर कि कई सारी उन्होंने तयारी भी उन्होंने करना सुरू किया तो एक बड़ा खुआफ था, well educated personality पहला से एक चमक आँखों में एक बड़ी खोच और उसके हिसाब से अगर उन्हों बिजनस में ना भी होते तो भी उन्हों लाखु रुपे अर्ण कर रहे होते लेकिन इस बिजनस में उनका आगमन हुआ और यहां आने के बाद एक साल, दो साल वो बहुत कामियाब रहे लेकिन बुरी तरह से फुलाफ भी रहे चार पान साल इस तरह फुलाफ रहे कि अपलाइनों ने कहना सुरू कर दिया कि अब आपसे नहीं होगा और डाउन लाइन तो टोटल ठोड़के भाग गई थी और उस समय उनके जो सापाठी हुआ करते थे गुरु भाई वो टब मुकाम पे होते थे और उनके हज्जारों हज्जारों का प्रोग्राम होता था उसमें सिर्फ अकेले जाते थे और ये हिम्मद मर्द को सिर्फ हो सकता है सामना करना हज्जारों को या मादी बस की बात नहीं है लोग जब अच्छा चलता है हर कोई धारता है यहां पे आके लेकि जब काम नहीं चलता है और कोई होता नहीं, लोग फोन नहीं उठाते, मिटिंग में नहीं जाते, बिल में घुच जाते हैं. और वो, विदेश साटरां में सो लोग, एक टीम के अकेले एक तरफ घूम रहे थे, सामना कर रहे थे हुमिलियेट हो रहे थे खुदी हुमिलियेट हो रहे थे कई मिटिंग होता था चुपचा बैठ के देखते थे ठीकर तुम हज़ारो एक तरफ लेकिन मैं अके लिए एक तरफ एक दिन कारवा बना दूंगा और ऐसा उनको करने में साथ वर्स का समय लगा कितना लगा और दो हजार नौ से फिर से एक पारी उन्होंने खेलना सुरू कर दिया और आगी की कहानी वो खुद बताएंगे बस हम अंतिम बात बताने जा रहे हैं कि आज इस देश के वो सर्पाध है इंडियान डारिट्सरी इ का वह कृद बएर कोई मुकाम होने सकता है जिनके हाड़ वर्क जिनका नेक नियत क्यार्ट आज हम जैसे गरीबों का और राम रसी जैसे गरीबों और अम्रीज जैसे माली हालात खराब लोगों का जिंदगी बदल रहें कितने बदल चुके हैं 500 तो बदल चुके हैं और लाकों लोग लाइन में 500 सिर्फ करोर पती हैं आपके टीम में लगपती की घंदगी नहीं कर रहा हूं और जो सक्स बोला है इसी अगरा की धरती भी आय सरके शानितम हूं शिवाई यश के आस तक बोला नहीं है लगाक्तार सिर्फ उनका राइट हैंड बन के रहा हूं और फक्र बन के रहा हूं जब तक सांस रहीगे तब तक रहूंगा इब ओलने की बात ने है अ दर्बदलू इंसान नहीं हूं और उनके आसिर्वास टीम इस उनके आशिरवास से मैं दो करोड की गाड़ी चलाता हूँ जब आप दो करोड की गाड़ी लेते हैं तो उसको चलाने में कम मेंटन करने में दो कर और लगता है हलो और चार करोड में किसी की मिल जाएना तो जीवन कट जाएगा उसका और उतना तो सिफ धूए में निकल गया आपकी कृपा से ऐसे महान सेक्षियों को किस सब्द किसे नवाजना चाहेंगे आप एक की कहानी है तिर परसुराम की ऐसे हजार परसुराम उनके नीचे हैं तो उन सक्स को सुनना उनको सुनना आपके जीवन के हज़ार उपलब्दियों में को उपलब्दिय हैं हम चाहेंगे गल गलाती तालियों के साथ में जोड़तार ताइसों को भुलाते हैं मंच पे हम सभी के पत पर दर्जक रैडिमस के फांडर लीडर आधरी स्रीमान माच्छ अशीरवाद दिया तो मैं बदले में तो क्या दूंगा लेकिन परमात्मा से उपर वाले से जो सब को देता है उसी से प्रार्थन करताहौम आफ सब के लिए कि मुझे जो आपने त्ड़त आप प्यार आशीरवाद निया उस्क्क्र – शाल हख को आपको बनाए, आपको घर म पर मुझे खड़े होने का मुखा मिला, तो इसके लिए मैं अपने आपको ऐसे मानता हूँ कि जितनी खुशी आपको हुई इस फंक्षन का हिस्सा बन करके उतनी ही खुशी मुझे भी हुई। से बात कर रहा हूँ, तो मुझे पता चला कि जो यहाँ पर इस हौल में जो लोग बठे हुए हैं, तो लगबग 100% हमारा पूरवान चल बठा हुआ है, तो मैं एक ऐसी मिटी से बात कर रहा हूँ, जिस मिटी ने हमेशा, जिसका हजारों सालों का इतियास रहा है, इस मिटी न कि मिठी वो मिठी है जो शेर पैदा करती है यह मिटी वो मिटी है जो भीर पैदा करती है और यहां के धेर सारे लोगों ने जब हर छेत्र में नाम कमाया है तो सेव सोब में पीछे कैसे रह सकते हैं मेरे जीवन में यह बिजनस ने दस्तक दी मेरे भागी की रेखाओं को खटकटाया दरवाजे पे दस्तक दी 2003 में मेरे पिताजी सरकारी नोकरी में थे दादाजी सरकारी नोकरी में थे मैं भी सरकारी नोकरी करने के तयारी कर रहा था 2003 में दस्तक दी सेव सोब ने और मेरे भा बनने का सपना देखता है वकील बनने का सीए बनने कुछ बनने का डायमंड बनने का सपना कोई नहीं देखता है यह कोई लेना नहीं चाहता है तो कोई दे जाता है और मेरे साथ भी ऐसे हुआ इस बिजनस को मेरे को दे दिया गया मुझे समझ नहीं थी इस बिजनस को कैसे कर तो फिर उसको समाल के कहा रखोगे तो मेरे लिए मुलहीन था इसलिए मैं समाल के निर्ख पारा था एक फंक्शन में गया वहां से बहुत फाइड अब हुआ बहुत मुटिवेट हुआ मुटि बांद के आया कि हम भी डायमंड बनेंगे सब बांद के मुटि मैंने भी बांद ले लेकि मेरे अप्लाइन ने बोला आगले ही दिन के आप मुटि बांद के आये डायमंड बनोगे तो डायमंड बनोगे तो कैसे बनोगे मुझे समझाओ तो मेरे बास समझाने के लिए साल पहले सेखड़ों साल पहले किसी एक नदी के किनारे बहुत सारे बंतर बंदर्या खेल रहे थे और उस समय पर आकास में आकास मानी होती है आकास मानी में बोला गया कि कि आज जो घड़ी है आज की घड़ी सेखड़ों सालों में कभी-कभी बनती आज बहुत शुब मूरत है और शुब घड़ी में को भी बंदर बंदरिया अगर इस नदी में कूदेगा तो सुंदर सा राजकुमारी बन जाएगा तो यह अकासमानी सब ने सुनी एक काम से सुना दूसरे से बाहर निकाल दिया लेकिन थोड़ी देर के बात के एक दम हलचल होना सुरू हुई एक डाली पे बंदर उचलने लगा और पता नहीं क्या उचला वो सीधा नदी में कूद गया नदी में कूदने के वाद सुन्दर सा राजकुमार बन गया जब राजकुमार बन के बाहर निकला इस सारी घटना को वहाँ पर एक शिकार पर राजकुमारी विप्टी राज जी की उस शिकारी जो उसके साथ थे सैनेक उसे माधियम से उस असरा-कुमार आप पने नस्दीक बुलाया राजकुमारी ने और राजकुमार से पूछा जो बंदर था राजकुमार से असे पूछा कि मैंने पूरी घटना को अपनी आँखों से देखा मैंने आकास माड़ी को भी सुना और आप राजकुमार बन गए आपने कुदने का निर्डने लिया मैं आप से जानना चाहती हूं आपने ऐसे क्यों किया तो जो राजकुमार बंदर राजकुमार बन चुका तो उसने जवाब दिया राजकुमारी साहिवा आकास माड़ी आपने सुनी होगी तो मैंने भी सुनी थी उसमें बोला गया कि जो भी आज बहुत सुबगड़ी है सेक्ड़ो वर्सों में एक वार होती है पहले तो मेरा मन कि में भला जिसे सकता रजकमार को आपकी निकलेंगा को बहार बन जाएंगे लुटी निकलेंगी तो कॉंद परक पड़ता है ठंडे पानी में बहार आजाएंगे तो ठांडे पाने में निकलके बाहर आ जाएंगे राजकुमारी जी प्रभावित हो गई और मुझे ब्याद करोगे तो थोड़ी देर पहले बंदर था अभी राजकुमार हो गया और थोड़ी देर को राजा भी हो गया अभी तो यह कानी सुनने के बाद सब ने तालियां अपला इनने माता ठोका अपना तुम लिखवा के ले लो तुम कभी जनल में माश्टर नहीं बन पाऊगे तुमको इतना ग्यान नहीं है कानी में से क्या सीखना है और यह बंदर होते से फिर उन्हों ने समझाना समय सरा आप समझाओ और माधव जी आकासवानी तो आज भी हो रही है नहीं बोले माइक पर चिला रहे थे तो आकासमाणी तेज होती है तो इसलिया माइक पर बोला जा रहा था आकासमाणी तो है वहाँ बहुत सारे थे पेड़ों पर यहां कुरुशींट पर पर नाकुश। अब बोले चलो कूटे मैं बोले आप कूट के आप तो बने नहीं अभी तक बोला मैं नहीं बना तो क्या हुआ हम मिलके बनेंगे इसमें कूटे हैं फिर मेरे दिमाग में आया कि भाई बात तो सही बोल रहे हैं बात सही कह रहे हैं कि अगर इसमें कुदे इसमें कुदet अगर All Oh To Pूरा बरुसा है कि नहीं बनेंगे ए सौ परसंट परुसा है नहीं बनेंगे लेकिन अगर तुकष कोई लग गया साअलों में सेकड़ों सालओं में को इसी पड़ी अगर हुई तो बनगे तो क्या बनेंगे डाइमेंट बनेंगे और नहीं बने तो क्या बनेंगे वो पहले से देख लेते हैं बनेंगे वो छोड़ो नहीं बने तो क्या बनेंगे वो पहले देख लेते हैं तो अगर नहीं बनें इसमें कुछ भी तो मास्टर तो हैं ही कि मास्तों तो हैं और यहां से नीचे कहां जाएंगे यहां खड़ें यहां मैं यहां खड़ा हूं यहां से उचलूंगा या तो ऊपर जाओंगा नहीं तो पताल में थोड़ी जाओं यहां तो रहूं गई यहां से नीचे कहां जाने वाला हूं यहां यह बस यह चोटी सी इस मोटी खोपड़ी में गुश गई अब तो भाई सब्सक्राइब अब कूदने के लिए अब कूदना था कूदेंगे कई लोग क्या करते हैं डाली को जुका के और पूछ लटका के देखते हैं नदी में पानी टेमपरेचर कैसा है कूदते नहीं हैं कता ही नहीं कूदते हैं ऊपर से चेक करेंगे पानी डाल के ऐसे ठीक है कि नहीं है फिर बोल दे कुछ नहीं होता कुछ नहीं होता मेरे को बोला कि कूदना है इसमें मैं कूद गया अभी इसमें कूदने के लिए मैं कूद तो गया यह जो रास्ता है यह यह मंजिल की और जाता है इस मंजिल पर चल के बहुत सारे डायमेंड बने इस कंपनी में बहुत सारे डायमेंड बने रास्ता सही है तो रास्ता तो चुल लिया रास्ता तो सही है मंजिल की और लेके जाएगा और सही रास्ते पर सफलता पाने के लिए खड़े होना बहुत ज तो रास्ता तो मुझे मिल गया अब इस पे दूसरा बात उन्होंने बोला कि मादो जी अब इस पे क्या करना है चलना है जब चलोगे तो परसुराम जी की गाड़ी में बैठे बल्बन जी की गाड़ी में बैठे अंबिकाज की गाड़ी है या आप लोगों की गाड़ियां है तो जब motorcycle motorcycle चलने वाले जब इसी गाड़ी में बैठते हैं मेंगी गाड़ी में मक्षन की तरह चलती है सो की रफतार तुरंट पकड़ लेती है और इसी गाड़ी में बैठ करके बड़ा धंदार गाड़ी है लेकिन इतनी मेंगी गाड़ी को चलाने के लिए सीखना जरूरी है कि लोग मांथे सीखना जरूरी है रास्ता कितना भी अच्छा हो गाड़ी कितने वी अच्छी हो लेकिन चलाएंगे नहीं तो ठुक जाएगे कि ठुक जाएगे सीखेंगे नहीं तो आहां यए आज सेप्सॉप जो कंपनी है और रेंज रोवर की तरह है आपके ड्रीम कार क कितनें excelcipe कियो नहां हो चलाना नहीं जानेंगे तो कहीं भी गुषादें कभी इदर भसादें 90 परस्टि लोग इस बिजनस में इसलिए असफल हो जाते हैं रास्ता तो सही ले लिया लेकिन चलाना हि नहीं सीखा और नहीं चलाया सीखा और तो क्या होता है चलाना नहीं आता चलाना नहीं आता कुट कर जाते हैं छोड़ देते हैं इदर उदर हो जाता है सीखते नहीं है मेरे को दूसरी बात उन्होंने बताई कि मादो जी इस बिजन्स में कैसे चलाना सीखना है तो मैं प्रज होती है कई तरह की वेल्थ होती है कई तरह की वेल्थ होती है लेकिन हम लोग हमेशा जातर इस फाइनेशल वेल्थ की और प्रभावित होते हैं कि फाइनेशल वेल्थ भी होती है फिजिकल वेल्थ होती है बहुत सारी है मेंटल वेल्थ भी है कि सोशल वेल्थ और लिखते सकत जहां पर आप बेठे हो वहां पर भी परमपिता परमात्मा ने बहुत सारी चीजों से नवाजा हैं खाली कोई नहीं है किसी पर औरीवार का धने किसीपर सामाजिक समंद्धों का धने बहुत सारे ऐसे लोग देखे होंगा आपने भारत में अधुनिया में जिनके पैसा नही भारत रतन से नवाजा जाता है बड़े प्रसकार दिया तो क्या हो गरीव है नहीं उनके पास वह दौलत है किसी के पास बहुत अच्छे संबंद होते हैं पैसा नहीं होता उनके आस संबंदों की दौलत है किसी कि आप देखा एंगे अभी है औ senior बामसुर्स गूंब रहते रहे यह नहीं नहीं तक काई कर गएÓ बाम्मोर्त Beer 도 गरीवкрет को लिक है जाबी ओसे मावले में उमीर है चाहिएं पर जाह थिखिता थी पिसा और आप कि आपके पास आपके घर रूपी परिवार रूपी बच्चों की रूप में समाज की रूप में परिवार की रूप में बहुत सारी दॉलत है उसके लिए शुक्रियादा करना चाहिए और जो नहीं है उसके लिए तैयारी कर लेने चाहिए जितकी और हासिल करने की, है कि नहीं है, तो मैं शुक्रियादा करना चाहता हूँ, मैं भी, और बहुत ग्रेटफुल रहता हूँ, कि मेरे को बहुत कुछ मिला, पहले से भी परिमात्मा ने दिया, और सेफ सॉप में आकर यह समझ में आ गया कि रास्ता तो सही है, यह रास्ते पर चलूँगा, यह मंजल तक मुझे ले की जाएगा, यह समझ में तो आ गया, और मैं आकर खड़ा हो गया, अब खड़े होने के बाद में, कितना भी सही रास्ता क्यों नहीं हो, मैं अगर इसमें सही तरीके से चलना नहीं सीखूंगा, तो कभी भी मंजल तक नहीं पहुंच सकता, इस बात को आप मानते हैं, तो रास्ता चुनना पहली बात है, तो रास्ता भी सही होना जरूरी है, लेकि उतना ही मैं तो दूसरी चीज भी है, और वह है, कि आपको इसको चलाना भी सीखना पड़ेगा, यह म सामने वाले से बात करनी है, उसको बहुत सारे प्रश्न więक्या हैं उनको कैसे हैं बब्रव नकिकिन करना हैं, इस बिजन्स की बारीकियों को कैसे समझना है, चाहे समझने में, एक दिन में नहीं समझोगे, समझने के लिए थोड़ा-थोड़ा अभ्यास करोगे, लगातर आ ऐसे हैं कि नहीं है ऐसी बिजनिस में आप करते रहोगे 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 तो इसमें चिंदा करने की जुरूत नहीं है कि अभी कितना जानते हो कोई चिंदा की बात नहीं जितना जान रहा इस पर मैं रिजिस्टेशन डालना सेख लिए मैं कोर और रास्ता भी सही चूल लिया सेफसोप जैसा लेकिन और मैं कोर भी हूँ 100% लेकिन मैं चली ही नहीं रहा अरे थोड़ा ही चलो इस रास्ते पर मैं थोड़ा भी चलूंगा तो मंजिल की तरफ थोड़ा आगे बढ से मिलना थोड़ा ही सही लेकिन हर रोज करना यह नियम इसी तरह काम करता है जैसे आप यायाम हर दिन करें एक दिन घंटों कर डालें पता नहीं कुछ होगा के नहीं होगा लेकिन ददस मिनिट भी अगर आपने पांच-पांच मिनिट भी है किया तो कुछ महीनों में कुछ सा लगी उसकी बाद सुनोकरी में आगय हो लेकिन आपकी प्रास्ट मिक्ता ग्या है आप बनना किया चाहते हो तो मैं तो कूद्रा है हर रोज करना है तो अब रास्ता सभी मिल गया मैं चलाना भी सीख लिया और मैंने चलना भी सुनू कर दिया अब सही है कि नहीं अब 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 जाओंगा बोलो नहीं अप्लायन ने बोला अभी भी खत्रा है अभी भी खत्रा है जल्दी बताओ कहां खत्रा है अभी यह खत्रा है जब आप चलते हो तो चलने में सफर करने में रास्ता भ्रह्म होने का डर रहता है दिशा भ्रह्म होने का डर रहता है कितना भी बड़ा ही नहीं चलेगा और पहुंच जाओगे तो पता चलेगा पहुंचने के बात कि यहां तो आना ही नहीं था इसलिए इसके लिए दिशा बताने वाले को ढूंड के रखना और उन्होंने बुला हमारे बिजनस में ये काम करेगा हमारा गुरू हमारा कोच हमारा साथी हमारा अपलाइन हमारा मेंटर कोई है कैसा आदमी कोई है किसी सत्ता हो नहीं चाहिए जो मैं बताती रहे कि आप कर सकते हो कर सकते हो सही जा रहे हो सही ज अब हाथ पकड़ने हमने नहीं पकड़ा एक्चुली क्या हुआ पहले कुछ और थे वो भागे हाथ चुड़ा के तो जो मिला वह पकड़ लिया फिर उन्होंने वोला भी आभी मामला दूरा है फिर समझाया देखो रास्ता भी सही हो गया रास्ते पर खड़ा भी हो गया चलना भी सीख लिया चलना भी सुरू कर दिया रास्ता बताने वाला भी ले लिया अब उन्होंने बोला अभी मामला दूरा है आप क्या रहे गया तो उन्होंने बोला कि ये मामला दूरा इस तरह से है कि जब आपको मालूम है कि उस रास्ते प जोर से बोलो चार साल चलना है तो जब जैसे घर से आप निकले और कहीं आप यात्रा पे जा रहे हो ट्रेन में आप जा रहे और आपको लगा एक दिन और एक राफ चलेगी तो चौवीस घंटे चलेगी तो घर से ही 24 घंटे के भवस्ता करके चलते हैं जिंक खाने पीने की हैं कूडी पी होनी चाहिए सबजी भी होनी चहिए कई लोग तहरीवमिर्ची थी रख लेंगे प्याज भी रख लेंगे नम्कीन भी हो पूरी प्रेश्था कहीं आप जो नहीं मिलेगा साब सुतरा नहीं मिलेगा यह नहीं मिलेगा वो नहीं मिलेगा हेल्दी नहीं होगा है ना बोलो हां कि ना कि तो 18 गंटे के सफर या 22 गंटे के सफर के साफ से हम विवस्ता करके चलते हैं पस अंतर यही है यह सफर चार साल का है तो चार साल के हिसाप से विवस्ता करके चलना है मैं यह नहीं बोल सकता मैं यह नहीं बोल सकता कि चार साल से पहले खड़ा होके कि मैं अब कैसे चलूं मैं अब कैसे चलूं तो इसको बोलते हैं सर्वाइवल क्या बोलते हैं सर्वाइवल यह उन्होंने मेरे कान में पहले ही मंतर फूंग दिया तो मादव जी आप क्या साल चलोगे अगले अगले पांच साल का सेट करके चलना तो इसमें क्या होगा पांच साल में जब आप चलोगे तो चैलेंज आएंगे जब रस्ते में चलोगे कभी अंदेरा भी होगा कि नहीं होगा रात होगी कि नहीं होगी कभी भूग भी लगेगी कि नहीं लगेगी हमारे बिजनस में कभी फाइनेशल चैलेंज आएगा कि नहीं आएगा मिटिंग सटेंड करनी है यह करना है वो करना है फाइनेशल चैलेंज आएगा कभी फिजिकल चुपटी नहीं मिलेंगी आप चैनल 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 है और सभसे बढ़ी बोश की घर हाज सूने को मन कर रहा है और अंदर आगा डाम तो अभ़ भी उटके तयार होके जाना है ठके होने के पाफिजूद भी और भी उलिक कि बुखार है बीमार है बरसात है यह है वो समझे इसको जहल जाएगा आद lowered मूझे मालूम है फाइनेशन चोलेंज भी हाएगा इसको भी रहेगा कि आदमी को दो तरह से मार पड़ती है कई बार हम सफर में चलेंगे तो चलते समय जिनके साथ आ ब्यापार करो गए वही लोग ताना मारने का खत्रा है ताना मार सकते हैं तुम बनोगी मामला गड़ हो जाता है तूड़ जाता आदमी क्या परक पड़ता है खांदान जाएंगे जो आदमी को ब्रेक कर देते हैं तोड़ देते हैं परिवार के तौर पर वह परिवार हमारी ताकत है स्ट्रेंथ है परिवार के तौर पर कभी पेरेंट्स हैं उनको लगेगा यार यह तो कहां गुमता रहता इसा पते नहीं चलते हैं उनके गड़ापे में उनक लेकिन पता नहीं मिटिंग की कर रोड़ी मेरा पांहीं चुकिए पर निकल के निकल चुके हम तो इसको पता ही नहीं और तो और दो अभी कई वार आपको जाद आ रही है तो यह लेकिन हो भी है कर किसके लिए रहे हो परिवार के लिए क्ले कर रहे हो प्रेंट से आप अलग हो बच्चों से है कई आपको gef bankruptcy चेलेंच क्येंश घेल्जन और शानद है कई बार इसा होता था तो शादी हो गई घर में बच्चों से ब्लेस हुए तो अभी में बाहर रहता था तो अभी कई बार बच्चे बीमार हो जाते होते हैं चोटे बच्चे बीमार होंगे कि ने होंगे मैդम को बोलता करो अब मैधम को स्कूटी चलाना आता नहीं और दिक्कत आती है सारे चीजें उन्हें को बच्चो को सराना के लिए स्कूटी ले लेटे मैडम स्कूटी खरी ली स्कूटी खरीने का सonne कभे को पीछे बांद कर चला करे और इसी को बांद कर के स्कूटर चला करके और कई शीक होस्पेटल गूर्ट मिटिंग में जा रहे हैं अपने नहीं तो हमारी सफलता हमें में बहुत बड़ा हात है कि तो हुख हम समालते हैं घर को आप बार को सम्ह사로 50-50 कर लेते हैं को दिकत की बात बच्चों का भी है बच्चों ने कभी यह नी शिगायद दर्ज नहीं की लेकिन यह चीजें कई वार क्या होता है मैंनेज। करने की लेकिन अगर आप पूछों के कि जो भी नहीं रहे तो क्या परक पड़ता है अगर आभी बच्चों से पूछओ बेटा कैसी ए कंपनी सेबस सब्सक्राइब है रहे है तो अब आप क्या बूलेंगे मलबिजिस ने जीवर में क्या देदिया में किन सब्दों में बता हूं क्या बता हूं इन बच्चों को जोकर नोग से बोलते हैं कि तब होगा कि वोड़ि मोना मत जब कव मत नेनी तल की बोलना मत वहां की वो短ला मत Just You सल मेर की बोलना मत जैपुर की केमत देना कलती से अजमीरह मुझा जाएंगे निवारपु द्रांडिर जाएंगे मादर दो Besides और वह वी सोचेंगे इनके मूँ पेसे ले बोलो कि यहीं बोलते हैं इसेफसोफ की देन है कि अब लोगो सेफसोफ क्या किस लाइक बना देती है अभी लेकिन अपना पेट भर जाता है तो फिल लगता है और बगल वाले की थाली में अभी रोटी आनी चाहिए ना तो यह बच्चे अपने पढ़ रहे हैं परिवार अपना खुश है लेकिन यह परिवार अब हमारा यहीं तक सीमित न इसको आप अंदर की ताकत चाहिए अंदर से ज़रना चाहिए जो आप इससे निकलोगे और अंदर की ताकत सोफ़। आपको कहां से मिलेगी अंदर से ही और उसके लिए तयारी करने और आपको शप प्रिप्रेइर करना है योद्धा बनाना आप बाहरी तोर पर योद्धा भी बन गए लेकर अंदु RDA योद्धा बनना कि या करें गर और अब करना हैं और आप लोगों की बाइोग्राफी पढ़ने आप उनकी डाकुमेंटरी देखेंगे उनकी किताबें पढ़ेंगे उनकी जीवनी पढ़ेंगे और तो आपको अंदर से spring सुरू हो जाएगा जर्ना motivation का अंदर से और वो किसी भी बड़े से बड़े हमाले से टक्राने की ताकत आपको देगा बड़े से बड़े हमाले से टक्रा जाएगा बहुत बड़ा उन आरी पता चल जाए तो फिर बाद मेश्य और बीट कर देंगे नहीं कर देंगे एक्जाम को बस मेरे को स्लेबस में छ basically प्रणते 68 यह वाले लिए कौई जिन्दा की बात नहीं है जो नहीं आता है और पताया अप्लाएंग इसके रइंच से दूर मत होना कभी और अगले पांस साल का विवस्था करके चलना माइंटशेट करक रख नหा कैसे हेंडेल करेंगे क्योंकि करना मेरे को पंगा मैंने है जँए है कूदना मैंने है और बता दिया यह challenge आएंगे तो इसकी तैयारी करने भुप अर तैयारी करने भुप और बता दिया इसके लिए यह आपको मदद करेंगे यह पॉइंट्स मेरे को पता चल गए और अब पारी खेलने है तो जाओ बेटा शाबास कूद जाओ अब मैं कूद गया तो कूद गया तो कई बार दिन होगा तो कई बार रात होगी तो जब दिन दिन नहीं रहा तो रात रात कैसे रह सकती है बता हिए कई बार चेक आएगा तो कई बार नहीं आएगा बुरे से बुरा क्या होगा कई बार एक लेक चल जाएगी कई बार दूसरी चल जाएगी क्या परक पढ़ता है हालांकि वबात अलग एक अरवती लगाओगे मन्न यते मांगो कि जिस लेक के लिए वो नहीं चले कि दूसरे चल जाती है जो कोई बात नहीं है किया परपड़ता है लेकिन अब हम एक दिन का कैसे रिजल्ट देखें रिजल्ट तो हमें हमेशा उवरहल देखना है कि अधस पिछले के 20 साल का फिर दस साल का फिर में देखता हूं तो मैंने 2003 जोएन किया तो मुड करें देखें तो दस साल बात देखें लेकिं उससे पहले दो यह दो आर न्ो में 2003 में जोएन किया दो चानौ में uma diamond बन गिया शे साल का टाइम लगा 3 से लेकर 9 तक 6 साल यह men फिर अगले 6 में 9 से लेके 15 तक अगले 6 साल में मेरे टीम में 100 डायमेंड हो गए फिर फिर अगले 6 साल में 15 से लेके 21 तक टीम में 400 डायमेंड हो गए और उसके बाद तो अभी 6 साल हुए नहीं है एक ही साल हुआ है 2022 चल रहा है आपने सुनाई होगा रायल ट्रीमस टीम के 500 डायमेंट इस्टार कुरूज पर जानने वाले हैं अब लेकिन यह बोड़ यह देखे यह यहां तक यह जर्नी को जर्नी तो आसान है पॉइंट तो पता चल गए लेकिन इन जर्नी को तो भीट करने के लिए क्या करना पड़ेगा यह कौन कर पाएगा मालूम तो सबसलेवस हो गया तो एक कानी के साथ में बात को खत्म करूंगा और कानी यह है एक बार चुहा एक जान बचाने के लिए जंगल में एक फकीर के आस्रम में सादू के आस्रम में गुश गया तो वह आपने सअधू आश्रमा बहुत सारेश्ए रहते थे और συ कि यां बचाने के लिए पहुचा और सर्णागत हो गया कि में से लॉइंगा मेरी जान को नहीं ऑखड़ा है तोम्हें जान एक बिल्ली पहले से बंदी हुई है, दोड़ा दोड़ा गया, पूंच दबागे, बाबा जी तराही माम, तराही माम, बोला, क्या हुआ, बिल्ली आप कहा पहले से बंदी रखिए, बिल्ली से बचने के लिए आया है, बिल्ली पहले से बंदी रखिए, मेरे को बचाओ, मैंन तो अपना देख इंतियाम कर कुछ उला ना आपकी जिम्मेदारी है तो उला आप कुछ करो तो बाबाजी ने बोला कि ठीक है मैं तेरे को भी बिल्ली बना देता हूं एक मंतर मारा और उस चुए को बिल्ली बना दिया उला भी खुश भलाभी खुश भाबाजी की जैह हो बाबाजी की आसरम में एक कुट्ता सणागत हो गयाổi जहा है कुक्य अ किक त्रा इमाम करता हुआ है ऐआ बाबाजी मैं सणागत हो में मुझे अपनी जान मुझे बचाओ मेरे को कुट्टे से खत्रा है तो उन्होंने बोला देख में कुट्टे का तो सुभाव है में कुट्टे को मना नहीं कर सकता कि तेरे को नखाए नहीं नहीं आपकी जिम्मदारी मेरे को बचाओ एक काम करता हूं तेरे को भी कुट्टा बना देता हूं उसे मं जंड़ा मारके जैसे भार की हवा लेने गया उसको बेडिया दिखाई दे गया पूंच दबागे भागा भागा आया बावाज तरही माम बचाओ अब क्या हो गया बाहर बेडिया था जंगल के आसपास बहुत हैं लेकिन हमारे गेट पर भार ही घुम रहें दुनिया वर के ख से लडिया देखता हूं कोन है बाबाजी पीछे चारों दोड़ना लगा तभी उसको सेर की आवा सुनाए दी और जैसी सेर की आवा सुनाए दी फूच दवा के फिर भागा आसरम मैं और वह लो तरह हमाम तरह हमाम तरह हमाम बोला भी क्या हुआ बचा उसे भी जंगल में हो पूले अब क्या कर आए वर आप देखो 6 बाद जी बोले सालि व सैर empathy भी बना दूगा ना लेकिन तेरा दिल तुच्छ चुह गई रहेगा तो सालिट तेरे से कुछ बनाया, बेडिया बनाया, तेरे से कुछ ना होनेका जा! तिरे मैं चूछ ही बनाता हूं, बाग यहां से! और वह यहीं बलना चाता हूं, यह जर्णिय क्यारिगा गहां, डिसे सकथ़ाना हो! कुछ भी क्यों नंहों! कुछ भी क्यों न हो लेकिन जिसका जिक्रा शेर का है बॉइस में जिक्रागर शेर का है जिक्रागर शेर का है मैं देखता हूँ कोई बोलता है ये आ गया ये आ गया ये आ गया क्या बात करते हो आज आप आपका जिक्रागर शेर का है यहाँ पर आप इत्यास लिखेगा आपके नाम का एक दिन इत्यास लिखा जाएगा आपके नाम का और ये मंच आप सब का अबहान करता है तो यार है आप लोग मिलेंगे आपसे दो साल के बाद मैं डायमेंट की ब्लेक बेल्ट आज पहनाने में खुशी मिली और ज्यादा मिलेगी जब आपको पहनाएंगे डायमेंट की ब्लेक बेल्ट बहुत धन्यवाद बहुत शुक्रिया जै हो आप सभी लोगों की थैंक्यू बरिमाद